तो भाई आपको कैसी लग रही है बाइक मॉडिफिकेशन देख के मज़ा आया?
भाई हम वहाँ से देखते हुए आए थे भाई, तभी हम आपके पास आए, नहीं तो फिर।
चलो thank you भाई, thank you. Hey guys, welcome to a new video on the channel. मैं हूं आप सभी का भाई Naveen Dagar और एक और शानदार जानदार वीडियो लेके फिर से हाजिर हूं। तो आज की शानदार बाइक आप देख सकते हैं हमारे पास है KTM की Duke 250 और कितनी तगड़ी मॉडिफाइड है ये आप देख ही सकते हैं भाई। पूरा मतलब नियॉन ग्रीन कलर हो रखा है, akrapovic का exhaust लगा हुआ है। उसके बाद कलर स्कीम को बहुत ही मस्त बनाने के लिए इसका रिम भी अलग से पेंटेड है। तो जल्दी से बात करेंगे भाई क्या कुछ इसमें काम हुआ हुआ है, उसके बाद बताऊँगा मैं आपको क्या प्राइस आया और कहाँ पर ये काम हुआ है। तो मैं ओनर से भी मिलवाऊँगा आपको, पूरा एक रिव्यू टाइप की इसको वीडियो आप कह सकते हैं। उसके बाद भाई आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तो भाई चलिए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूं क्या कुछ काम हुआ है। तो चलिए भाई वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई ये चेक करो, ये 2021 मॉडल है और इसमें ये नियॉन कलर का काम हुआ हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रंट में इसकी DRL पे भी काम हुआ हुआ है। उसके बाद इसमें आप देखो भाई पूरे जो बॉडी पैनल्स हैं, पैनल्स के ऊपर यहाँ पे किट भी लगी हुई है। इस पे यहाँ पे X3 body kit लगी हुई है। इसकी पीछे से tail tidy भी हुई हुई है। akrapovic का exhaust आप देख ही सकते हैं भाई। और इस वाले की ना आवाज़ फटती नहीं है, काफ़ी बेसी और काफ़ी अच्छी आवाज़ है। इसकी exhaust की आवाज़ भी मैं आपको सुनाऊंगा। उसके बाद भाई रिम देख लो, रिम में भी नियॉन एक्सेंट लगवाया हुआ है। सामने वाला जो नियॉन करवाया हुआ है रिम और पीछे वाला रिम ब्लैक रखा हुआ है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छी लुक निकल के आ रही है इस कलर स्कीम में। तो भाई देखो कितनी शानदार लग रही है और पहले से ना और भी ज़्यादा बल्कि और मस्कुलर और आई कैची लग रही है। मतलब KTM पहले से ही काफ़ी सुंदर लगती है, लोग ऐसे मुड़ मुड़ के देखते हैं और ये करवाने के बाद तो ना डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया और प्यारी लुक निकल के आ रही है। तो भाई अब मैं आपको ओनर से मिलवा देता हूँ। क्या नाम है भाई आपका?
मेरा नाम हरियंग लिम्बू है।
अच्छा जी, क्या काम करते हो भाई?
<laughs>
<laughs> तो क्या काम करते हो भाई?
मैं फोर्स में काम करता हूँ, लेकिन बाइकों का शौक पहले से बचपन से था, तो इस ऐसे बना दिया मैंने मेरा ड्यूक का।
अच्छा, तो भाई अब एक बार ओनर से जान लेते हैं क्या क्या काम और कहाँ से हुआ है इसमें सारा काम और क्या कॉस्टिंग आई है। तो भाई एक एक करके आप एक बार हमें बता दें ज़रूर से कि क्या क्या काम हुआ है इसके अंदर। तो फ्रंट से शुरू करो भाई।
फ्रंट से इसका ये DRL में मैंने बस ये लैमिनेट किया है और ये रिम में नियॉन किया है, इसका ब्लैक होता है नियॉन रिम।
अच्छा
और बाकी तो वही है x3 kit डाला है और किट दोनों मिलता है, एक ऐसी किट मिलता है और एक ये x3 kit मिलता है। इससे सुपर ड्यूक वाला फील देता है, काफ़ी बड़ा जायंट सा लुक देता है, तो इसीलिए डाला है। और बाकी तो वही है akrapovic डाला है और पीछे का मड गार्ड निकाला है, तो यही है। बाकी तो कुछ ज़्यादा नहीं किया है मैंने, बाकी अंदर कुछ छेड़ा नहीं है,
अच्छा, अंदर से बाइक बिल्कुल अनटच है, इसमें कोई ECU upgrade वगैरह परफॉर्मेंस मोड नहीं है।
अंदर से अनटच, हाँ कुछ नहीं किया है मैंने, बस बाहर ही छेड़ा है।
अच्छा, तो ये जैसे आपने x3 kit लगवाई हुई है, तो दूसरी वाली जो किट आती है उससे ऊपर आपने ये वाली क्यों ली?
हाँ ये x3 kit लेने का कारण SC kit इससे थोड़ा लंबा होता है, तो इससे थोड़ा आगे निकलता है, जैसे ड्यूक 1290 में होता है सुपर ड्यूक पे, और ये ड्यूक 790 सुपर ड्यूक पे होता है, तो इसलिए मैंने x3 kit लिया था।
अच्छा, SC kit थोड़ा लंबा होता है। अच्छा। तो भाई ओवरऑल तो सच्ची में काफ़ी मस्कुलर और अग्रेसिव लुक निकल के आ रही है। बाकी भाई आप लोग भी देख रहे हो वीडियो तो ज़रूर से बताओ कैसी लुक निकल के आ रही है। भाई अब बात करूंगा मैं क्या खर्चा आया इसके अंदर और कहाँ से काम करवाया। तो भाई एक बार लिम्बू भाई हमें बता दें कहाँ से काम करवाया आपने पूरा।
मैंने आधा तो karol bagh सनी ग्राफिक्स से किया है, ये ग्राफिक्स वगैरह जितने भी है वहीं से किया है मैंने, ये वाली आगे वाली, और आधा यही बुराजी से किया है, ये रिम वगैरह का काम।
अच्छा
और akrapovic मैंने अमेज़न से लिया है, विद बैंड पाइप लिया है।
अच्छा, तो इंस्टॉल कैसे करवाया, खुद ने कर लिया आपने इंस्टॉल?
इंस्टॉल मैंने नहीं किया है, मैकेनिक ने किया है,
अच्छा, कहाँ पे इंस्टॉल करवाया आपने?
बुरारी में किया है।
बुरारी में। अच्छा, तो भाई अब कॉस्टिंग एक बार हमें बता दीजिए कि ग्राफिक्स का और पेंट का और एग्जॉस्ट लगा के कितने की क्या कॉस्टिंग आई है।
ये तो पूरे के लग जाता है, ये 4000 के लगता है, ये अमेज़न में मिल जाता है।
अच्छा, बॉडी किट अमेज़न पे मिल जाएगी।
हाँ, अमेज़न में मिल जाता है। और ये भी मैंने अमेज़न से लिया था, ये 6000 का लिया था मैंने, और ये एक्स्ट्रा लिया था बैंड पाइप।
अच्छा, 6000 का आपने akrapovic लिया है एग्जॉस्ट, और बैंड पाइप कितने का लिया है?
हाँ, और बैंड पाइप एक्स्ट्रा लिया था, बैंड पाइप अराउंड 1500 का लिया था मैंने।
अच्छा, 1500 का बैंड पाइप लिया है।
और ये रिम किया है, रिम सारे करके 20-22 का खर्चा किया है मैंने।
अच्छा, 20 to 22,000 के अंदर अंदर आप अपनी बाइक को Duke 250 से ऐसी दिखने वाली बना सकते हैं भाई। तो 20 से 22 हज़ार रुपये का खर्चा है, जिसमें मोटा मोटा खर्चा आपके एग्जॉस्ट का है। ये चीज़ तो पहले ऑरेंज होगी ना यहाँ पे?
हाँ, ये चीज़ ऑरेंज होती है, इसको मैंने ब्लैक किया है, और इस पे पीछे होता है सिल्वर होता है, तो मैंने न्यू।
अच्छा अच्छा, तो ये सिल्वर वाली थी।
हाँ,
अच्छा, तो गाइज़ ये मैं आपको दिखा देता हूँ कि पहले ये बाइक कैसी लगती थी और अभी मॉडिफिकेशन के बाद ये कुछ ऐसी लग रही है। तो भाई कोई दिक्कतें आती हैं आपको? मतलब जैसे ठीक है आप फोर्स में काम करते हैं तो आपको कोई हाथ नहीं देता है, है ना, लेकिन अगर जैसे कितनी पुलिस आपको अट्रैक्ट करती है, कोई इलीगल चीज़ें ये वैसे हैं ही मॉडिफिकेशन तो।
मॉडिफिकेशन इलीगल है, और ये तो इलीगल है ही है।
हाँ जी, तो आपको कितनी बार रोकते हैं पुलिस वाले?
पुलिस रोकते हैं लेकिन हो जाते हैं, अपने भाई बंधु से <laughs> हो जाते हैं।
अच्छा, तो भाई पुलिस भी देखो डेफिनेटली इन सब चीज़ों से अट्रैक्टिव होती है, लेकिन भाई देखो शौक अपनी जगह है। तो भाई मैं ना एक बहुत ही जेन्युइन सा सवाल आपसे पूछना चाहूँगा कि आपने पहले 6-7 हज़ार चलाई थी बिना एग्जॉस्ट के, उसके बाद आपने इसमें एग्जॉस्ट डलवा लिया, तो उसके बाद कोई परफॉर्मेंस में या चलाने में कुछ ऐसे फ़र्क फील होता है आपको?
चलाने में तो फ़र्क उतना फील नहीं था, लेकिन इसका परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन होता है। इसका माइलेज, हाँ, माइलेज थोड़ा डाउन होता है।
अच्छा, एग्जॉस्ट से परफॉर्मेंस डाउन होता है, माइलेज भी डाउन होता है।
हाँ, थोड़ा डाउन होता है।
अच्छा, तो भाई कह रहे हैं कि एग्जॉस्ट लगवाने से परफॉर्मेंस और माइलेज में डेफिनेटली फ़र्क पड़ता है। तो भाई ये चीज़ भी आप ज़रूर से देखें कि अगर आप एग्जॉस्ट लगवा रहे हैं तो आपकी परफॉर्मेंस डिप यहाँ पे ज़रूर से हो सकती है। तो भाई अब मैं आपको ना इसका एग्जॉस्ट साउंड सुना देता हूँ।
तो भाई आवाज़ ना इतनी प्यारी है, मतलब कि ऐसे थोड़ा मफल्ड साउंड है, आवाज़ फटती नहीं है बिल्कुल भी। तो गाइज़ आप ना इतना हैवी एग्जॉस्ट मत लगाओ कि लोगों को उससे परेशानी हो। आपको लुक्स चाहिए तो आप इजी एग्जॉस्ट लगवाओ जिससे कि लोग आपको देखें कि हाँ भाई ये कौन सी बाइक जा रही है, ना कि आपसे यूँ कान बंद करके ऐसे कान फेरें, तो भाई वो बहुत गलत लगता है। तो आप ज़रूर से ना करें, ऐसे अच्छा वाला एग्जॉस्ट लगवाएँ जिसकी आवाज़ थोड़ी सी मफल्ड हो और दूसरों को परेशान ना करे। तो गाइज़ यही थी कुछ आज की हमारी वीडियो इसी modified Duke 250 के बारे में। आपको ये बाइक कैसी लगी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर से बताएं। उसके बाद भाई काम बड़ा ज़बरदस्त है और बहुत ही शानदार लग रही है और एग्जॉस्ट की आवाज़ तो बहुत ही प्यारी है। तो भाई आप हमें ज़रूर से सजेस्ट करें कि आप ये मॉडिफाई करवाएंगे या आपको स्टॉक वाली ज़्यादा पसंद है। तो जो भी आपके कमेंट्स हैं अच्छे अच्छे वो हमें सारे कमेंट सेक्शन में बताएँ। आप चाहते हैं हम आपके लिए कोई और नई वीडियो लेके आएँ तो वो भी हमें ज़रूर से बताएँ कोई नई बाइक के बारे में। उसके बाद भाई आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं अपना देश का झंडा कितनी शान से लहरा रहा है। तो मैं उम्मीद करूँगा कि आप भी इतनी शान से लहराएँ और अपने जीवन में इतनी ऊंचाइयों पे जाएँ। तो भाई वीडियो को यहीं पे ख़त्म करूंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, keep watching and I will see you guys in the next one.